हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा टॉपिक है SLE, that is systemic lupus erythematosus. क्या होता है SLE, ध्यान से सुनिएगा। SLE बेसिकली एक ऑटो इम्यून डिसीज होती है। क्या होती है? एक ऑटो इम्यून डिसीज होती है। अब आप पूछेंगे कि ऑटो इम्यून डिसीज क्या होती है, तो इस पे मैंने एक बहुत डिटेल में लेक्चर शूट कर रखा है, इससे जस्ट प्रीवियस लेक्चर है, अगर आप उसको देखना चाहें तो आप देख सकते हैं, लेकिन अगर आप नहीं भी देखना चाहते तो यहाँ हम आपको शॉर्ट में समझा देते हैं कि ऑटो इम्यून डिसीज क्या होती है। जब आपका इम्यून सिस्टम, जब आपका इम्यून सिस्टम, ये किसका इम्यून सिस्टम है? आपका इम्यून सिस्टम। जब आपका इम्यून सिस्टम आपकी बॉडी के ही, आपकी बॉडी के ही एंटीजन, सेल या टिश्यू को डिस्ट्रॉय करने लग जाए, डिस्ट्रॉय करने लग जाए, तो इसको हम ऑटो इम्यून डिसऑर्डर या फिर ऑटो इम्यूनिटी बोलेंगे। बात समझ में आ गई? ऑटो इम्यून डिसीज आपको समझ में आ गई क्या होती है? जब आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम, जब आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम आपकी बॉडी के ही एंटीजन, सेल या टिश्यू के खिलाफ अटैक कर दे, क्या कर दे? अटैक कर दे और उनको डिस्ट्रॉय करने लग जाए, तो इसको ऑटो इम्यून डिसीज या फिर ऑटो इम्यूनिटी कहते हैं। तो SLE भी, SLE भी क्या है? SLE भी, SLE भी क्या है? एक तरह की ऑटो इम्यून डिसीज है जिसमें आपका इम्यून सिस्टम आपके बॉडी कंपोनेंट के खिलाफ ही क्या करेगा? अटैक करेगा, उनको डिस्ट्रॉय करेगा। ठीक है, थोड़ा और डिटेल में बात करते हैं SLE के बारे में। SLE जो है वो एक सिस्टमिक नेचर की ऑटो इम्यून डिसीज है। ऑटो इम्यून डिसीज दो तरह की होती हैं, एक जो किसी एक जगह पर होती है जिसको बोलते हैं ऑर्गन स्पेसिफिक, किसी पर्टिकुलर एक ही ऑर्गन में, किसी पर्टिकुलर एक ही टिश्यू में होगी, उसको बोलते हैं ऑर्गेनिक, ऑर्गन स्पेसिफिक। लेकिन जो ये SLE जो है ये ऑर्गन स्पेसिफिक नहीं है, ये सिस्टमिक नेचर की है, ये एक से ज्यादा ऑर्गन को इंपैक्ट करेगी, एक से ज्यादा ऑर्गन्स को क्या करेगी? अफेक्ट करेगी। तो SLE जो है वो एक ऐसा ऑटो इम्यून डिसीज है जो एक से ज्यादा ऑर्गन्स को, मल्टीपल ऑर्गन्स को क्या करेगा? इंपैक्ट करेगा। इसमें होता क्या है? इसमें प्रोडक्शन होता है ऑटो एंटीबॉडीज का। किसका? ऑटो एंटीबॉडीज का। अब यहां पे एंटीबॉडी की जगह ऑटो एंटीबॉडी यूज हुआ है। देखो जनरली हम दो वर्ड यूज करते हैं, एंटीजन और एंटीबॉडी। तो जब हम यहां नहीं लिख, सॉरी दोबारा मैंने एंटीजन लिख दिया, दो वर्ड यूज करते हैं हम, एक एंटीजन और एक ही हम वर्ड यूज करते हैं एंटीबॉडी, फ्रिक्वेंटली यूज करते हैं। तो यहां जो हम एंटीजन कंसीडर करके चलते हैं ना, ये हम फॉरेन एंटीजन कंसीडर करके चलते हैं, बाहर से हमारी बॉडी में आने वाला एंटीजन, और एंटीबॉडी इस इन, आ, इन एंटीजन के खिलाफ यानी फॉरेन एंटीजन के खिलाफ ही हम कंसीडर करते हैं। लेकिन इस एंटीजन की जगह अगर हमारी खुद की बॉडी का एंटीजन हो, उसको क्या बोलेंगे? Self antigen. और इसके खिलाफ जो एंटीबॉडी होती है उनको हम बोलते हैं ऑटो एंटीबॉडी। बस समझ आई? तो फॉरेन एंटीजन के खिलाफ होती है एंटीबॉडी और सेल्फ एंटीजन के खिलाफ होती है ऑटो एंटीबॉडी। तो यहां पे किसका प्रोडक्शन हो रहा है? ऑटो एंटीबॉडी का। और ऑटो एंटीबॉडी बन रही है तो ये किस पे अटैक करेंगी? हमारी बॉडी के एंटीजन पे अटैक करेंगी। तो SLE में क्या होता है? ऑटो एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन होता है और ये ऑटो एंटीबॉडी जो होती हैं ये हमारी ही बॉडी के एंटीजन्स पे अटैक करती हैं।
हमारी बॉडी के ही कंपोनेंट हैं एंटीजन्स, उन पे क्या करती हैं, अटैक करती हैं। इतनी बात समझ में आ गई। अब हमारी बॉडी के कौन कौन से कंपोनेंट पे अटैक करती हैं, तो मैंने आपको बताया था ना, मल्टीपल ऑर्गन, मल्टीपल टारगेट्स। तो ये हमारी आ, आपकी बॉडी, आपका कोई ऑर्गन हो, ऑर्गन किससे मिलकर बना है, टिश्यू से। टिश्यू किससे मिलकर बना है, सेल से। तो अल्टीमेटली इंपैक्ट किस पे हो रहा होगा, सेल पे हो रहा होगा। तो ऐसा हो सकता है कि सेल का जो सरफेस है उसके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन रही हो। अच्छा, सेल के अंदर और क्या होता है, साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म के अंदर जो कंपोनेंट है उनके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन रही हो। या फिर ऐसा हो सकता है कि साइटोप्लाज्म के अंदर भी क्या होता है, एक न्यूक्लियस होता है, तो उस न्यूक्लियस के खिलाफ भी क्या हो रहा हो, ऑटो एंटीबॉडी बन रही हो। बात समझ आई? तो मैंने आपको क्या बताया कि जो SLE है उसमें क्या होता है, ऑटो एंटीबॉडी बनती है, यानी कि हमारी बॉडी के कंपोनेंट्स के खिलाफ ही क्या बनती है, एंटीबॉडी बनती है। और ये एंटीबॉडी किसके खिलाफ बन सकती है, किसी भी स्ट्रक्चर के खिलाफ बन सकती है। आपको पता है ऑर्गन है तो ऑर्गन टिश्यू से मिलकर बना होगा, टिश्यू सेल से मिलकर बना होगा, और सेल के कंपोनेंट क्या है, सेल मेम्ब्रेन, सेल सरफेस, ठीक है, और साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस, इनके कंपोनेंट के खिलाफ बन सकती हैं। इसमें भी जो सबसे मेन रेस्पॉन्सिबल होती है SLE के लिए वो होती है एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडीज। कौन सी? एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडीज, यानी कि ऐसी एंटीबॉडीज जो हमारे न्यूक्लियस के कंपोनेंट के खिलाफ बनती हैं, न्यूक्लियस के कंपोनेंट के खिलाफ बनती हैं। अब न्यूक्लियस में क्या होता है आपका, डबल स्ट्रैंड डीएनए। क्या होता है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है कि नहीं, इसके खिलाफ भी ऑटो एंटीबॉडी बन जाती है। तो इसके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बनना is the chief responsible for the SLE। बाकी बन किसी के खिलाफ भी हो सकती है, और भी बहुत सारे कंपोनेंट हैं इनके खिलाफ बनती है, एक एक करके सबको डिस्कस करेंगे, ठीक है। अच्छा, इसमें जो मैकेनिज्म रहता है SLE में, वो अगर हम मैकेनिज्म की बात करें तो मैंने हाइपर सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी पढ़ाया था आपको, ठीक है। तो हाइपर सेंसिटिविटी अगर आपने पढ़ रखा है तो ये कॉम्बिनेशन होता है टाइप थ्री हाइपर सेंसिटिविटी का और टाइप टू हाइपर सेंसिटिविटी का। SLE के अंदर जो मैकेनिज्म हमें देखने मिले, देखने को मिले, वो टाइप थ्री हाइपर सेंसिटिविटी वाले थे या फिर टाइप टू हाइपर सेंसिटिविटी वाले थे, जिसमें भी, जिसमें भी अगर हम कंपैरिजन करें तो टाइप थ्री हाइपर सेंसिटिविटी वाले जो थे वो ज्यादा मिले as compare to type two. अब सर होता क्या है, मैंने तो नहीं पढ़ा है हाइपर सेंसिटिविटी, तो आप इतना समझिए, टाइप टू हाइपर सेंसिटिविटी में क्या होता था कि एंटीजन के खिलाफ एंटीबॉडी बनती थी और वो एंटीबॉडी खुद जाके क्या करती थी, इंजरी कॉज करती थी, यानी अकेले एंटीबॉडी आती थी, अकेले एंटीबॉडी उस एंटीजन के खिलाफ बनती थी और जाती थी और अटैक करती थी और इंजरी कॉज करती थी। बट टाइप थ्री हाइपर सेंसिटिविटी में क्या होता है कि एंटीबॉडी नहीं, अकेले नहीं, एंटीबॉडी एंटीजन के साथ मिलकर एक कॉम्प्लेक्स बनाती है जिसको हम इम्यून कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। ये पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स इंजरी कॉज करता है। तो अंतर क्या था कि यहां तो एंटीजन के खिलाफ जो एंटीबॉडी बनेंगी वो एंटीबॉडी अलोन क्या करेंगी, इंजरी करेंगी। यहां पे क्या होगा, एंटीजन के खिलाफ जो एंटीबॉडी बनेंगी ये एंटीजन एंटीबॉडी एक दूसरे के साथ रिएक्ट करेंगे और क्या बनाएंगे, इम्यून कॉम्प्लेक्स बनाएंगे। ये इम्यून कॉम्प्लेक्स जाके टिश्यूज में जाके डिपॉजिट होगा और वो कॉज करेगा। तो बेसिकली SLE में जो मैकेनिज्म हमें देखने को मिलता है, ये जो ऑटो एंटीबॉडीज बनी है ये दोनों मैकेनिज्म शो करती हैं, टाइप टू भी शो करती हैं, टाइप थ्री भी शो करती हैं। टाइप थ्री हमें ज्यादा देखने को मिलता है as compare to type two.
SLE की बात मैं बात करूं तो अगर मैं कंपैरेटिव स्टडी करूं तो it is more common in the females because SLE is somewhere associated with the X chromosome and X chromosome is more in the female as compared to male. As you know, female is XX and male is XY. साथ ही साथ SLE is linked with the estrogen hormone. Uh, increase in the level of estrogen hormone makes susceptible to cause SLE. ठीक है, तो अगर किसी के अंदर एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल इंक्रीज होता है तो ये ज्यादा ससेप्टेबल कॉज बन जाता है किसका, SLE का, यानी कि ये प्रमोट करता है एक तरह से। जिसके अंदर एस्ट्रोजन एस्ट्रोजन का लेवल ज्यादा है उसके अंदर SLE होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं एज कंपेयर टू उस पर्सन के जिसके अंदर एस्ट्रोजन का लेवल कम है। मतलब इसका एग्जैक्ट मैकेनिज्म अभी डिस्कवर्ड नहीं है, बट इन दोनों के बारे में बात होती है कि X chromosome and estrogen are responsible for the susceptibility for the SLE। ठीक है, अच्छा इसका नाम ही इतना अजीब सा क्यों है, SLE क्यों बोल रहे हैं इसको SLE? ठीक है, तो S for है सिस्टमिक, L for है ल्यूपस और E for है एरिथेमेटोसस। सिस्टमिक का क्या मतलब होता है? सिस्टमिक का मतलब ऐसा डिसीज जिसमें मल्टीपल ऑर्गन इन्वॉल्व हो। ठीक है, मल्टीपल ऑर्गन इन्वॉल्व थे। ल्यूपस का क्या मतलब होता है? ल्यूपस का लैटिन में मतलब होता है वॉल्फ, भेड़िया। बेसिकली क्या होता है, जिसको भी SLE होती है, SLE डिसीज होती है, उस पर्सन का जो आपको चीक दिख रहा है, ये जो चीक वाला एरिया है और ये जो नोज वाला एरिया है, इस एरिया में, ठीक है, इस एरिया में आपको क्या देखने को मिलेगी, रेडनेस देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी? रेडनेस दिखेगी, देखने को मिलेगी। और ये बिल्कुल ऐसे दिखेगा जैसे वॉल्फ होता है। वॉल्फ के चेहरे पे जो मार्किंग, वॉल्फ भेड़िया है ना, उसके चेहरे पे जो मार्किंग होती है उससे रिजेंबल करता है, इसलिए यहाँ वर्ड यूज किया ल्यूपस। एरिथेमेटोसस वर्ड क्यों यूज किया? क्योंकि ये जो आपको डार्कनेस दिख रही है ये रेड कलर की है, यहां आपको बटरफ्लाई लाइक रैशेस देखने को मिलते हैं on the cheeks and nose. इस एरिया पर नहीं देखने को मिलता है, इस एरिया पर आपको नहीं देखने को मिलेगा, only on the cheeks and nose area. ठीक है, इसलिए इसका नाम है SLE, Systemic Lupus Erythematosus. अब मैंने आपको बताया था कि इसमें वेरियस काइंड ऑफ कंपोनेंट, हमारी बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट के खिलाफ क्या बनती हैं, एंटी एंटीबॉडी बनती है। क्या बनती है? ऑटो एंटीबॉडी। तो इसमें क्या होता है, ऑटो एंटीबॉडी बनती है अगेंस्ट सेल्फ एंटीजन, और सेल्फ एंटीजन बहुत सारी वेरायटी के होते हैं। ठीक है, बहुत सारी वेरायटी के होते हैं। क्या क्या वेरायटीज है एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। जो ऑटो एंटीबॉडी है ये आपकी प्लाज्मा के जो प्रोटीन्स होती हैं उनके खिलाफ बन सकती हैं। SLE में जो ऑटो एंटीबॉडीज बनती हैं वो प्लाज्मा प्रोटीन के खिलाफ बन सकती हैं। प्रोटीन फॉस्फोलिपिड कॉम्प्लेक्स इसके खिलाफ बन सकती हैं। आपकी सेल के सरफेस पे जो एंटीजन है उनके खिलाफ बन सकती हैं। आपके सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्मिक कंपोनेंट है उनके खिलाफ बन सकती हैं। और आपके सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर जो कंपोनेंट्स हैं लाइक डीएनए वगैरह हुआ, ठीक है, हिस्टोन प्रोटीन वगैरह हुई, उसके खिलाफ भी एंटीबॉडी बन सकती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट यही होती हैं वो एंटो वो ऑटो एंटीबॉडी जो न्यूक्लियर कंपोनेंट्स के खिलाफ बनती हैं उनको एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडी बोलते हैं, and they are chiefly responsible for the SLE, सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट कॉजेटिव फैक्टर।
बात समझ में आई? बन किसी के भी खिलाफ सकती हैं, सबके बारे में एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। प्लाज्मा प्रोटीन के बारे में बात करें तो प्लाज्मा प्रोटीन, प्लाज्मा के अंदर दो प्रोटीन्स पाई जाती हैं, कई तरह की प्रोटीन्स पाई जाती हैं, लेकिन यहां हम दो प्रोटीन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। एक तो क्लॉटिंग फैक्टर की प्रोटीन्स और एक कॉम्प्लीमेंट कंपोनेंट। देखो हमारी बॉडी में एक सिस्टम होता है जिसको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट सिस्टम। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम बहुत सारी कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन से मिलकर बना होता है, ठीक है। ये कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन जो होती हैं ये माइक्रोब्स के, हमारी बॉडी में एंटर करने वाले माइक्रोब्स के अगेंस्ट रिएक्शन शो करती हैं, ठीक है। साथ ही साथ इन्फ्लेमेशन जो होता है, इन्फ्लेमेशन जो होता है हमारी बॉडी में, उसको क्या करती हैं, परफॉर्म करने में हेल्प करती हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम होता है, कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन से मिलकर बना होता है, इम्यूनिटी प्रोवाइड कराता है अगेंस्ट माइक्रोब्स और इन्फ्लेमेशन में हेल्प करता है। ये कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन जो हमारी बॉडी में पाई जाती है, लाइक बॉडी नहीं प्लाज्मा में, प्लाज्मा की बात कर रहे हैं, प्लाज्मा में जो पाई जाती है like C one Q, C three and C four, इनके डिफरेंट डिफरेंट रोल होते हैं। सी थ्री जो होती है इसका जो रोल होता है वो होता है इम्यून कॉम्प्लेक्स क्लियरेंस में, यानी कि कभी-कभी क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर एंटीजन एंटीबॉडी के जो कॉम्प्लेक्स होते हैं, एंटीजन एंटीबॉडी आपस में रिएक्ट करके कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, उसको इम्यून कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। ये इम्यून कॉम्प्लेक्स जो होते हैं ये हमारी बॉडी में पड़े रहते हैं, हमारे टिश्यूज में जाके डिपॉजिट हो जाते हैं, तो उनके क्लियरेंस में हेल्प करता है सी थ्री। और सी फोर जो होता है ये बेसिकली पार्ट होता है क्लासिकल कंपोनेंट पाथवे का, और ये हमारी बॉडी में जो हार्मफुल एंटीजन्स होते हैं उन एंटीजन्स की क्लियरेंस में हेल्प करता है। लेकिन मान लीजिए कि अगर इनके खिलाफ क्या बन जाए, ऑटो एंटीबॉडी बन जाए, अगर इनके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन जाएगी तो इन प्रोटीन्स की क्या हो जाएगी, डेफिशिएंसी हो जाएगी, और इनकी अगर डेफिशिएंसी हो जाएगी तो पर्सन की जो ससेप्टेबिलिटी होती है SLE के लिए वो बढ़ जाती है, पर्सन प्रोन हो जाता है एसएलबी की, SLE के लिए, ठीक है। तो अगर इनके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बनेगी, इनकी, इनकी डेफिशिएंसी होगी तो डिसीज होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाएंगे, SLE होने के चांसेस जो हैं बढ़ जाएंगे, पर्सन ससेप्टेबल हो जाएगा SLE के लिए। अच्छा, मैंने आपको बात बताई कॉम्प्लीमेंट कंपोनेंट कंपोनेंट्स के खिलाफ, अब हम बात करते हैं क्लॉटिंग फैक्टर के खिलाफ भी एंटीबॉडी बन सकती है, ठीक है। तो आपने अगर कैस्केड थ्योरी पढ़ी हो, कैस्केड थ्योरी पढ़ी हो तो उसमें ब्लड क्लॉटिंग के जो फैक्टर्स होते हैं, ब्लड क्लॉटिंग के जो फैक्टर्स होते हैं आपने वो पढ़े होंगे। उसी में से एक फैक्टर होता है फैक्टर टू, जिसको आप क्या बोलते हैं, प्रोथ्रोम्बिन। शॉर्ट में बताऊं तो प्रोथ्रोम्बिन का क्या काम होता है, प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन में कन्वर्ट होता है। थ्रोम्बिन क्या करता है, जो आपके ब्लड में फाइब्रिनोजन नाम की, ब्लड के प्लाज्मा में जो फाइब्रिनोजन नाम की जो सॉल्युबल प्रोटीन है, इस सॉल्युबल प्रोटीन को फाइब्रिन में कन्वर्ट कर देता है। फाइब्रिन कैसा है, इनसॉल्युबल मैस लाइक है, तो जो सॉल्युबल प्रोटीन थी उसको इनसॉल्युबल मास में कन्वर्ट कर देता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, क्लॉट बोलते हैं। तो बेसिकली प्रोथ्रोम्बिन का यूज क्या है, ब्लड क्लॉटिंग में यूज है। लेकिन अगर इस प्रोथ्रोम्बिन के खिलाफ क्या बन जाएंगी, ऑटो एंटीबॉडी बन जाएंगी, ऑटो एंटीबॉडी बन जाएंगी, तो इस ब्लड क्लॉटिंग में, ब्लड क्लॉटिंग में क्या होगी, दिक्कत होगी।
सिमिलरली क्लॉटिंग फैक्टर जो एट होता है उसके खिलाफ भी ऑटो एंटीबॉडी बन जाती हैं और ये भी क्या कर सकती हैं, ब्लीडिंग डिसऑर्डर कर सकती हैं, क्लॉट फॉर्मेशन में दिक्कत पैदा कर सकती हैं अगर इनके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बनेंगी। तो हमने अभी तक क्या देखा, हमने अभी तक देखा प्लाज्मा प्रोटीन के खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन और उसके होने वाले कॉन्सिक्वेंसेस। एक एक करके हम आगे बढ़ते जाएंगे। हम protein phospholipid complex, cell surface antigen, cytoplasmic component और न्यूक्लियर कंपोनेंट सबके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। प्लाज्मा प्रोटीन के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, नेक्स्ट आते हैं प्रोटीन फॉस्फोलिपिड कॉम्प्लेक्स। तो अब हम बात करेंगे ऑटो एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन किसमें, SLE वाली बीमारी में। SLE में एंटी ऑटो एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन हो रहा है किसके खिलाफ, प्रोटीन फॉस्फोलिपिड कॉम्प्लेक्स के खिलाफ। तो हमारी बॉडी में एक प्रोटीन होती है जिसको बोलते हैं beta two beta two glycoprotein one. ये प्रोटीन जो होती है ये फॉस्फोलिपिड के साथ कंबाइन होकर प्रोटीन फॉस्फोलिपिड कॉम्प्लेक्स बनाती है। लेकिन अगर इसके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडीज बन जाएंगी तो जो डिसीज कॉज होगी उसको बोलते हैं एंटी फॉस्फोलिपिड सिंड्रोम। और इसमें हमें क्या देखने को मिलता है, एंटी फॉस्फोलिपिड सिंड्रोम में जो कॉन्सिक्वेंसेस देखने को मिलते हैं, पर्सन को थ्रोम्बोसिस हो जाता है, उसका जो ब्लड है वो ब्लड वेसल्स के अंदर ही क्लॉट होना स्टार्ट हो जाता है और मिसकैरेज हो जाता है। अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो उसका मिसकैरेज हो जाता है, अबॉर्शन हो जाता है उसका, ठीक है। अच्छा, next we will talk about the cardiolipin. Cardiolipin क्या है? ये भी एक फॉस्फोलिपिड है। कहां पाया जाता है? हमारी जो माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में पाया जाता है। आपको पता है mitochondria is double membrane structure, जो इनर वाली जो मेम्ब्रेन है ये वाली, इसके अंदर पाया जाता है क्या, कार्डियोलाइपिन। कार्डियोलाइपिन के खिलाफ क्या बनती है, ऑटो एंटीबॉडी बनती है, ठीक है। तो उसका इंपैक्ट क्या देखने को मिलता है, पर्सन को क्या हो जाता है, थ्रोम्बोसिस हो जाता है। इसके साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट बात याद रखने की ये है कि अगर किसी की कार्डियोलाइपिन कार्डियोलिपिन के खिलाफ अगर मान लीजिए ऑटो एंटीबॉडी बन रही है, तो ये वाला जो बंदा है, अगर आप इसका सिफिलिस टेस्ट करोगे तो सिफिलिस टेस्ट पॉजिटिव आएगा, अगर आपने syphilis test non treponemal non treponemal test वाला किया है तो। क्योंकि अगर आप नॉन ट्रिपोनोमल टेस्ट करते हो सिफिलिस के लिए तो जो ये टेस्ट होता है इसमें कार्डियोलिपिन को as a source of antigen use किया जाता है। तो अगर किसी पर्सन के कार्डियोलिपिन के खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बनी हुई है, ऑटो एंटीबॉडी बनी हुई है, तो ऐसा बंदा सिफिलिस का जो टेस्ट है वो पॉजिटिव देगा, बल्कि उसके अंदर सिफिलिस होगा नहीं, उसको सिफिलिस होगा नहीं, बट फिर भी सिफिलिस का जो टेस्ट है वो पॉजिटिव देगा। क्योंकि जब हम ये टेस्ट परफॉर्म करते हैं सिफिलिस वाला, जिसका नाम है नॉन ट्रेपोनोमल टेस्ट, इसमें हम कार्डियोलाइपिन का यूज करते हैं, ठीक है, एज अ एंटीजन। बात समझ में आई? ठीक है, तो चलो अब आगे बात करते हैं। तो हमने फॉस्फोलिपिड कॉम्प्लेक्स के खिलाफ जो ऑटो एंटीबॉडीज बनती थी वो देख ली। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे formation of auto antibodies in SLE against cell surface antigen. तो ये मान लीजिए हमारी बॉडी की कोई सेल है और हमारी सेल के सरफेस पे, सेल मेम्ब्रेन पे, इस सेल मेम्ब्रेन के सरफेस पे क्या प्रेजेंट है, कोई एंटीजन प्रेजेंट है, और इस एंटीजन के खिलाफ, ये हमारी बॉडी का एंटीजन है तो उसको सेल्फ एंटीजन बोलेंगे। इस एंटीजन के खिलाफ क्या बन रही है, एंटीबॉडीज बन रही है, ठीक है, एंटीबॉडीज बन रही है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हमारी लिम्फोसाइट्स के ऊपर। तो हमारी लिम्फोसाइट्स के सरफेस पे एक प्रोटीन होती है जिसको बोलते हैं सी डी फोर्टी फाइव।
तो इसके खिलाफ क्या बनने लगती हैं? ऑटो एंटीबॉडीज बनने लगती हैं। और इसके खिलाफ जब ऑटो एंटीबॉडीज बनने लगेंगी तो क्या होगा? इम्यून रेगुलेशन जो होगा उसमें डिसरप्ट आ जाएगा, क्योंकि आपको पता है लिम्फोसाइट्स का रोल क्या होता है, इम्यून सिस्टम में होता है, इम्यूनिटी प्रोवाइड करने में होता है। तो लिम्फोसाइट्स के ऊपर जो सी डी फोर्टी फाइव प्रोटीन है, अगर इसके खिलाफ आप ऑटो एंटीबॉडीज बना दोगे तो वो लिम्फोसाइट्स को किल कर देगा, जिसकी वजह से आपका इम्यून सिस्टम प्रॉपरली रेगुलेट नहीं होगा। सिमिलरली अगर हम बात करें आपकी न्यूट्रोफिल के सरफेस पर सी डी फिफ्टीन प्रोटीन होती है, जिसका काम क्या होता है? Adhesion and migration of WBC. ठीक है, लाइक ये आपको पता है, ये आपकी मान लीजिए क्या है, ब्लड वेजल है, और आपकी इस ब्लड वेजल में क्या है, न्यूट्रोफिल है। अब मान लीजिए ये आपका कोई टिश्यू है, ये क्या है, आपका कोई टिश्यू है, ठीक है। इस टिश्यू में यहां पे कोई पैथोजन आ गया, क्या आ गया, पैथोजन आ गया है, तो इस न्यूट्रोफिल को यहां से माइग्रेट करके यहां जाना पड़ेगा ना। तो माइग्रेट करने के लिए पहले ये यहां से चिपकती है इस वॉल से, ठीक है, जिसको हम अधेशन बोलते हैं, है ना। फिर यहां से माइग्रेट करके यहां तक जाती है। तो अधेशन और माइग्रेशन में कौन हेल्प करता है, सी डी फिफ्टीन। बट आपने तो इसके खिलाफ क्या बना दी, ऑटो एंटीबॉडी बना दी। जब आपने ऑटो एंटीबॉडी बना दी इसके खिलाफ तो क्या होगा, अधेशन और माइग्रेशन नहीं होगा, जिसकी वजह से अच्छा सा इम्यून रिस्पॉन्स नहीं आएगा और जो पैथोजन यहाँ पे डिसीज कॉज कर देगा। ओके, चलिए एक और सेल सरफेस एंटीजन के बारे में बात करें। ग्लाइकोप्रोटीन वन बी कहां प्रेजेंट होती है, प्लेटलेट्स के ऊपर प्रेजेंट होती है। और इसका फंक्शन क्या होता है, हेल्प इन अधेशन। आप ये मानिए कि ये कोई ब्लड वेजल थी, है ना, ये कोई ब्लड वेजल थी और यहाँ पे ये रप्चर हो गई, ये यहाँ पे क्या हो गई, रप्चर हो गई। तो इसको हील करने के लिए, इसको हील करने के लिए क्या आती है, प्लेटलेट्स आती हैं। तो मान लो कि ये प्लेटलेट्स आई, अब ये प्लेटलेट्स इसको हील तब करेंगी ना जब ये यहाँ पे चिपकेगा। ये प्लेटलेट्स आपस में एक दूसरे से क्या शो करेंगी, अधेशन शो करेंगी। यहाँ पे एक क्या बनाएंगी, एक मतलब कॉलेब बनाएंगी, एक कॉलेब इस तरीके से, एक इस तरीके से, ठीक है। तो एधेशन में हेल्प करती है ग्लाइकोप्रोटीन वन बी, कहां प्रेजेंट होती है, प्लेटलेट के सरफेस पे। अगर मान लो इसके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन जाएंगी, अगर इसके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन जाएंगी तो यहाँ पे एधेशन शो नहीं होगा, और एधेशन शो नहीं होगा तो प्लेटलेट्स का जो फंक्शन था उसमें डिफेक्ट आ जाएगा और यहाँ पे जो क्लॉगिंग होनी थी वो नहीं हो पाएगी। बात समझ में आई? चलो एक और सेल सरफेस एंटीजन के बारे में बात करते हैं, दैट इज ग्लाइकोफोरिन ए। कहां प्रेजेंट होता है, जो हमारी आरबीसी जो होती है, जो हमारी आरबीसी जो होती है उनके सरफेस पे पाया जाता है, ठीक है। इस ग्लाइकोफोरिन ए का ही एक टाइप है जिसका नाम है सियालो ग्लाइकोप्रोटीन, ठीक है। ये कहां प्रेजेंट होता है, आरबीसी के सरफेस पर प्रेजेंट होता है, आरबीसी की मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट होता है। काम क्या होता है, सेल की इंटीग्रिटी मेंटेन करना। लेकिन अगर आप इसी के खिलाफ क्या बना दोगे, ऑटो एंटीबॉडी बना दोगे, इसी के खिलाफ क्या बना दोगे, ऑटो एंटीबॉडी बना दोगे, तो क्या सेल की इंटीग्रिटी मेंटेन रहेगी? और सेल की इंटीग्रिटी मेंटेन नहीं रहेगी तो आरबीसी क्या हो जाएंगी, डिस्ट्रॉयड, और आरबीसी डिस्ट्रॉय हो जाएंगी तो डिसीज कौन सी होगी, हीमोलाइटिक एनीमिया। इतनी बात समझ में आ गई? चलो अब हम नेक्स्ट बात करेंगे auto antibodies against cytoplasmic component, against cytoplasmic component. हमने अब तक क्या क्या पढ़ा, हमने ऑटो एंटीबॉडी बन रही है किसमें? SLE में। किसके खिलाफ? डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स के खिलाफ। सबसे पहले हमने जो प्लाज्मा प्रोटीन थी उनके खिलाफ देखा, फिर हमने प्रोटीन फॉस्फोलिपिड कॉम्प्लेक्स था उनके खिलाफ देखा, फिर हमने जो हमारे सेल सरफेस एंटीजन थे उनके खिलाफ देखा। अब हमें किस किस के खिलाफ देखना है? एक तो हमें देखना है साइटोप्लाज्मिक कंपोनेंट के खिलाफ, यानी हमारे सेल के अंदर जो ये साइटोप्लाज्मिक कंपोनेंट्स होते हैं इनके खिलाफ, और दूसरा न्यूक्लियर कंपोनेंट, सेल के अंदर जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर जो न्यूक्लियर कंपोनेंट होता है उनके खिलाफ। तो हमारे दो रह गए, जल्दी से कवर करते हैं, ठीक है। तो साइटोप्लाज्मिक कंपोनेंट के बारे में बात करते हैं। तो आपके साइटोप्लाज्म में एक्टिन फिलामेंट प्रेजेंट होता है, ठीक है। क्या होती है? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होती है। क्या होती है? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होती है। किसका पार्ट होती है? हमारी बॉडी में जो माइक्रोफिलामेंट्स होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक्टिन और मायोसिन। क्या होती है? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होती है। वर्क क्या होता है? स्ट्रक्चरल सपोर्ट प्रोवाइड कराती हैं। अगर इनके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन जाएंगी, क्या बन जाएंगी? इनके खिलाफ अगर आप ऑटो एंटीबॉडी बनवा दोगे तो क्या आपको स्ट्रक्चरल सपोर्ट मिलेगी? नहीं मिलेगी। सेल का आर्किटेक्चर जो होगा वो खराब हो जाएगा। नेक्स्ट आपका जो साइटोप्लाज्म का जो कंपोनेंट है वो ट्यूबुलिन। ट्यूबुलिन क्या है? बेसिकली एक प्रोटीन है। किसका पार्ट है? माइक्रोट्यूब्यूल्स का। माइक्रोट्यूब्यूल्स कहां प्रेजेंट होती हैं? आपके सेंट्रियोल्स में प्रेजेंट होती हैं। और इनका काम क्या होता है? From one cell to another cell transport, है ना। एक सेल से दूसरे सेल में ट्यूबुलिन जो होती है वो क्या करती है? ट्रांसपोर्टेशन का काम करती हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये स्ट्रक्चरल बैकबोन होती है किसकी? माइक्रोट्यूब्यूल्स की। किसकी? माइक्रोट्यूब्यूल्स। और माइक्रोट्यूब्यूल्स का काम क्या है? सेंट्रियोल में। सेंट्रियोल का काम पता है आपको, सेल डिवीजन में हेल्प करता है। और माइक्रोट्यूब्यूल्स का दूसरा काम क्या है? ट्रांसपोर्ट में। तो अगर आप इनके खिलाफ ऑटो, ऑटो एंटीबॉडी बनवा दोगे तो इंट्रासेलुलर ट्रांसपोर्ट जो होगा वो क्या होगा? आ, उसमें प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। Next is LAMP one and LAMP two. ये क्या होती हैं? तो बेसिकली हमारे साइटोप्लाज्म के अंदर लाइसोसोमल एंटीबॉडी होती है। इनका काम क्या होता है? ऑटोफैगी, ठीक है। ये हमारी बॉडी के अंदर जो डेड डेब्रिस पार्ट होता है उसको ईट कर लेती है, मान लो किल कर देती है उसको। लाइसोसोमल एंटीबॉडी है, ऑटोफैगी में हेल्प करती है। लेकिन अगर आप इनके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बनवा दोगे तो वो जो जिस कचड़े को ये खत्म कर रही थी सेलुलर डेब्रिस, वो जमा होता रहेगा और वहां पे क्या कर देगा? इन्फ्लेमेशन कॉज कर देगा। और आपके साइटोप्लाज्म में क्या प्रेजेंट होता है? आरएनए प्रेजेंट होता है, एट एस आरएनए और ट्वेंटी एस आरएनए। ये बेसिकली क्या होते हैं? आरएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं। इनका हमारी सेल्स में डिफरेंट डिफरेंट पर्पज में यूज किया जाता है। अगर इनके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बना दोगे तो आपके जीन के जो एक्सप्रेशन है वो क्या हो जाएंगे? डिसरप्ट हो जाएंगे। तो ये हमने समझा कि जो हमारा साइटोप्लाज्मिक कंटेंट था उसके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन। अब हम बात करने वाले हैं मोस्ट इंपोर्टेंट जो SLE को कॉज करने में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, दैट इज ऑटो एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन होना किसके खिलाफ? न्यूक्लियर कंपोनेंट के खिलाफ, जिनको हम बोलते हैं एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडी। तो आपको पता है आपके न्यूक्लियस सेल के अंदर न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के अंदर ये क्या है? न्यूक्लियस है। और न्यूक्लियस के अंदर सबसे ज्यादा आपको क्या देखने को मिलता है? आपका डीएनए। डीएनए कहां प्रेजेंट है? यहीं तो प्रेजेंट है। कौन सा डीएनए प्रेजेंट है आपके अंदर? Double stranded DNA. अच्छा, डीएनए में भी क्या प्रेजेंट है? हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट है।
ठीक है, तो अब एंटीबॉडी किसके खिलाफ बन सकती है? ऑटो एंटीबॉडी किसके खिलाफ बन सकती है? आपके डबल स्ट्रैंडेड डीएनए के खिलाफ बन सकती है, या फिर आपके डीएनए में जो हिस्टोन प्रोटीन है उसके खिलाफ बन सकती है, या फिर आपकी, आपके न्यूक्लियस के अंदर हिस्टोन प्रोटीन के अलावा नॉन हिस्टोन प्रोटीन भी प्रेजेंट होती हैं, जो किससे बाउंड होती हैं? आरएनए से बाउंड होती हैं। बात समझ में आई आपकी? तो सबसे पहले हम डीएनए के बारे में बात कर लेते हैं। अगर डीएनए के खिलाफ, आपके डबल स्ट्रैंडेड डीएनए के खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन जाए तो आपका डीएनए डीएनए जो होगा वो डैमेज होने लगेगा, और अगर आपका डीएनए डैमेज हो रहा है तो जहां डैमेज होगा, जैसा डैमेज होगा उसके रेस्पेक्ट में आपको क्या देखने को मिलेगी? डिसीज देखने को मिलेगी। But in the case of SLE, SLE हमको नेफ्राइटिस के केस यूजुअली ज्यादा देखने को मिलते हैं। हिस्टोन प्रोटीन की बात करूं तो हिस्टोन प्रोटीन में आपको पता है चार मॉलिक्यूल होते हैं, H one two one two three four, ठीक है। इसमें जो एच वन जो होता है वो तो डीएनए लिंकर की तरह काम करता है, और जो टू थ्री फोर होते हैं ये क्या करते हैं, कोर प्रोटीन है फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं, कोर प्रोटीन फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। तो टू थ्री फोर किसमें हेल्प करते हैं? कोर प्रोटीन ऑफ न्यूक्लियोसोम के फॉर्मेशन, फॉर्मेशन में, ठीक है। अगर मान लीजिए इनके खिलाफ क्या बन जाए, ऑटो एंटीबॉडी बन जाए, तो डीएनए की जो पैकेजिंग होती है वो क्या हो जाएगी, दिक्कत में आ जाएगी, ठीक है। और जो आपका जीन रेगुलेशन होगा वो भी प्रॉपरली नहीं होगा। आपको पता है कि आपका जो डीएनए है वो 2.2 अप्रोक्सीमेटली 2 मीटर का थ्रेड है, और आपकी जो सेल है वो माइक्रोस्कोपिक है, तो इस 2 मीटर के थ्रेड को इस माइक्रोस्कोपिक सेल में एडजस्ट करना, उसके लिए क्या जरूरत है? पैकेजिंग। और पैकेजिंग किसके फॉर्म में हो रही है यहाँ पे? न्यूक्लियोसोम के फॉर्म में। और न्यूक्लियोसोम की, न्यूक्लियोसोम का बनना, पैकेजिंग का होना इन मॉलिक्यूल्स पे डिपेंड है। तो इनके खिलाफ अगर एंटीबॉडी बन जाएगी तो प्रॉपरली पैकेजिंग नहीं होगी और जीन का रेगुलेशन भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये तो हमने बात करी हिस्टोन प्रोटीन के बारे में। हमारे न्यूक्लियस के अंदर नॉन हिस्टोन प्रोटीन भी पाई जाती हैं, जो किसके साथ जुड़ी हुई होती हैं? हमारे आरएनए के साथ। तो कौन कौन सी नॉन हिस्टोन प्रोटीन होती हैं? तो हम बात करने वाले हैं नॉन हिस्टोन प्रोटीन जो कि एसोसिएटेड रहती हैं किसके साथ? आरएनए के साथ। तो जो हमारी नॉन हिस्टोन प्रोटीन है उसमें उनके ऊपर एक एंटीजन होता है, दैट इज स्मिथ एंटीजन, जिसको एसएम एंटीजन भी बोलते हैं। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है एमआरएनए की स्प्लाइसिंग। एमआरएनए स्प्लाइसिंग का क्या काम होता है? अगर आपने ट्रांसक्रिप्शन पढ़ा है, क्या पढ़ा है? ट्रांसक्रिप्शन, तो उसमें क्या होता है? डीएनए से एमआरएनए बनता था। क्या बनता था? एमआरएनए बनता था। और ये एमआरएनए ये मान लीजिए, अब इस एमआरएनए में क्या होता है? अच्छा कंपोनेंट भी है, यानी गुड कंपोनेंट भी है और बैड कंपोनेंट भी है। अगर आपने एक्सॉन इंट्रॉन सुना होगा तो हम इसकी क्या करते हैं? स्प्लाइसिंग कर देते हैं। क्या कर देते हैं? स्प्लाइसिंग। तो स्प्लाइसिंग में क्या कर देते हैं? बैड कंपोनेंट को हटा देते हैं, सिर्फ गुड कंपोनेंट को रखते हैं। तो एमआरएनए में से बैड कंपोनेंट को हटा के, यानी बैड जेनेटिक कोड्स जो होते हैं, जो हमारे यूजलेस होते हैं, उनको हटा के सिर्फ अच्छे अच्छे यूजफुल जेनेटिक कोड को रखना, ये क्या कहलाता है? एमआरएनए की स्प्लाइसिंग कराता है। तो स्मिथ एंटीजन का जो रोल रहता है वो एमआरएनए की स्प्लाइसिंग में रहता है। अगर आप इसके खिलाफ एंटीबॉडी बनवा दोगे तो स्प्लाइसिंग नहीं होगी, अगर स्प्लाइसिंग नहीं होगी होगी तो SLE होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और ऐसे SLE में सिस्टमिक इन्वॉल्वमेंट रहती है, एक से ज्यादा ऑर्गन्स क्या होते हैं, अफेक्टेड रहते हैं। वैसे एक नॉन हिस्टोन, नॉन हिस्टोन जो प्रोटीन होती है उसका एग्जांपल है राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन एंड उसका नाम है U one R N P. और राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन का जो फंक्शन होता है वो होता है आरएनए प्रोसेसिंग में। अगर इसके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन जाएगी तो क्या होगा, आपकी कनेक्टिव टिश्यू की डिसीज हो जाएंगी और आपकी मल्टीपल ऑर्गन्स इसमें क्या रहेंगे, अफेक्टेड रहेंगे। And the last non histone protein is that associated with RNA is RO and LA. RO and LA जो होती हैं ये भी क्या करती हैं, अगर इनके खिलाफ ऑटो एंटीबॉडी बन जाएगी तो ये भी क्या करती हैं, SLE कॉज करती हैं। बट इनका कॉज SLE में कम, जॉर्गन सिंड्रोम में ज्यादा देखने को मिला है। यानी अगर आरओ एंड एलए के खिलाफ अगर ऑटो एंटीबॉडीज बनेंगी तो वो SLE भी कॉज करता है, बट मोर देन SLE हमने ये देखा है कि ये जॉग्रन सिंड्रोम कॉज करते हुए देखा गया है। जॉग्रन सिंड्रोम में क्या होता है कि आपका जो इम्यून सिस्टम होता है वो इनअप्रोप्रिएट रेस्पॉन्स शो करता है किसके खिलाफ, आपके लेक्राइमल और सेलिवरी ग्लैंड के खिलाफ। बेसिकली आपकी जो टी लिम्फोसाइट्स होती हैं ये सेल्फ रिएक्टिव टी लिम्फोसाइट में कन्वर्ट हो जाती हैं और एक्ट करती हैं against the lacrimal gland and salivary gland. तो इस लेक्चर में बेसिकली हमने समझा कि SLE क्या होता है, SLE में ऑटो एंटीबॉडीज बनती हैं और ऑटो एंटीबॉडीज किस किस के अगेंस्ट बनती हैं। तो हमने बेसिक बेसिक बातें पढ़ी हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसकी एटियोलॉजी और पैथोजेनेसिस के बारे में बात करेंगे। ये वीडियो लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you and have a nice day.